परमेश्वर मेरे लिए महान योजना बनाए हैं। उस योजना के अनुसार मेरे जीवन में सब कुछ कर रहा है। उसकी योजना दुनिया उत्पन्न होने से पहले उसने मेरे लिए बनाया है। मेरे द्वारा जो भी भलाई काम करने के लिए उसने नियुक्त किया है, उसको पहले से उसने तैयार किया है। इफिसियों को 2:10 में इस तरह से हम पढ़ते हैं, क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं, मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सृजे गए हैं जिन्हें उन्हें परमेश्वर के लिए पहले से ही करने के लिए तैयार किया है। हमारा जीवन में परमेश्वर के लिए और बाकी लोगों की भलाई के लिए जो भी अच्छे काम करने के लिए परमेश्वर ने हमें बनाया, हमें सृष्टि किया, हमें बुलाया है, उस मकसद के अनुसार हमें सामर्थ्य भी देता है। पहले से उसने हमारे लिए तैयार किया है, उस काम को मैं पूरा करके ही जाऊंगा। और परमेश्वर जो है मेरे अंदर रहकर मेरे कमी घटियों को दूर कर रहा है, मेरे सारे बंधनों को तोड़ रहा है और मेरे परमेश्वर के सहायता के द्वारा मैं सारे कामों को अच्छी तरह मैं कर सकता हूँ। और भजन संहिता 18:29 में पढ़ते हैं, क्योंकि तेरी सहायता से मैं सेना पर दावा करता हूँ और अपने परमेश्वर की सहायता से शहरपनाह को लांघ जाता हूँ। परमेश्वर मुझे मदद करेगा, मैं ज़रूर ऊपर उठाऊंगा, ज़रूर आगे बढ़ूंगा, हर दीवार को, हर शहरपनाह को ऊपर कूद कर जाऊंगा, लांग दूं, लांग दूंगा, लांग जाता हूँ। एक बड़ी सेना के सामने भी खड़ा हो जाऊंगा। आज शैतानिक सेना आपके सामने आ रहा होगा, मेरे सामने आ रहा होगा, लेकिन हम इस विश्वास के हम कबूल करें, परमेश्वर की सहायता से हम सेना पर दावा करेंगे। और लिख रहे हैं, तू ही मेरा दीपक को जलाता है। भजन संहिता 18:28 में, मेरा परमेश्वर यहोवा मेरे अंधियारों को उजियाला कर देता है। देखिए, परमेश्वर मेरे अंधियारों को उजियाला करने वाले हैं और उसके द्वारा मैं जलता रहूँगा, मेरा दीपक कभी नहीं बुझेगा। परमेश्वर के लिए ज्योति चमकता रहूँगा। ये मेरे लिए दिन है, मुझे चमकना है।
चमकते रहना है। इस अंधेरा के दुनिया में अंधेरा के बारे में मैं फरियाद नहीं करूंगा, कंप्लेन नहीं करूंगा, कुटगुड़ाऊंगा नहीं, लेकिन मेरे पास जो ज्योति परमेश्वर ने दिया है उसको मैं प्रकाशमान करूंगा। परमेश्वर मुझे इसके लिए नियुक्त किया है और वही मेरे सामने आगे जा रहा है, मेरे लिए मार्ग तैयार कर रहा है, सारी रुकावट को तोड़ रहा है। मीका का किताब 2:13 में इस तरह से पढ़ता हूँ, उनके आगे आगे बाड़े का तोड़ने वाला गया है, इसलिए वे भी उसे तोड़ रहे हैं और फाटक से होकर निकले जा रहे हैं। हमारे लिए जो दरवाज़ा परमेश्वर खोल के रखा है उस फाटक के अंदर हम प्रवेश करेंगे और जो भी बाड़े बांध के रखा है शैतानिक सेना, उसको तोड़ने के लिए हमारा परमेश्वर हमारा आगे जा रहा है, मेरे आगे जा रहा है। उसके द्वारा मैं उसको तोड़कर ऐसा जगह पर पहुंचूंगा कभी हम सोच भी नहीं सकते। ऐसे अनुभव, ऐसे विजय को पाऊंगा कभी हम सोच भी नहीं सकता, अभी तक पाया नहीं। ऐसे जगह पर प्रभु मुझे और आपको पहुंचाने वाले हैं। परमेश्वर से महान बातों को हम प्रार्थना करेंगे। मैं परमेश्वर से बड़ा मा-, कार्य मांगूंगा, परमेश्वर से बड़ा कार्य को प्रतीक्षा रखूंगा। परमेश्वर के दास विलियम कैरी ने इस तरह से कहा, परमेश्वर के लिए बड़ा काम करने के लिए कोशिश करो और परमेश्वर से बड़ा कार्य होने के लिए प्रतीक्षा करो। Expect great things from God, attempt great things for God. परमेश्वर के लिए बड़ा कार्य हम करेंगे। भले आपके दिल में, मेरे दिल में सो गया होगा, मर गया होगा, ऐसा कोई दर्शन है, ऐसे कोई बातें हैं, उसको आज परमेश्वर जगाना चाहते हैं, उसको वापस जिलाना चाहते हैं। उसके लिए आज मैं प्रार्थना करता हूँ, परमेश्वर आपने जो दिया सारे दर्शन मेरे जीवन में पूरी होगी। भले उसके लिए ज़रा से भी अवसर नहीं लग रहा है, ज़रा से भी होगा करके नहीं दिख रहा है, फिर भी आपका दर्शन, आपका जो वायदा है उसके पीछे मैं जाता रहूँगा। कोई भी डर, कोई भी प्रतिकूल परिस्थिति मुझे रोकेगा नहीं। मैं लगातार चलते रहूँगा, कभी भी छोड़ूंगा नहीं। परमेश्वर के लिए कोई भी कठिन नहीं है। परमेश्वर अपने जनता के लिए अपना सामर्थ्य को प्रकट करना चाहते हैं। दूसरा इतिहास 16:9 के हिसाब से देख, यहोवा की दृष्टि सारी पृथ्वी पर इसलिए फिरती रहती है कि जिनका मन उसकी ओर निष्कपट रहता है उनकी सहायता में वह अपना सामर्थ्य दिखाए। परमेश्वर चाहते अपना सामर्थ्य को प्रकट करने के लिए, इसलिए मैं परमेश्वर से बड़ा कार्य मांगूंगा, उसके बड़ा सामर्थ्य को प्रकट करेगा।
और परमेश्वर ही जो है मेरे जीवन में सारे बातों को एक साथ जुड़कर, एक साथ मिलकर मेरे भलाई को उत्पन्न कराएगा। रोमियो का आठ अट्ठाईस में। और हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई को उत्पन्न करता है, अर्थात उन्हीं के लिए जो उसकी इच्छा के अनुसार बुलाए हुए हैं। मैं परमेश्वर से प्रेम रखता हूँ और परमेश्वर की इच्छा के अनुसार उसने मुझे बुलाया है, इसलिए सब बातें मिलकर मेरे लिए भलाई को <clears throat> उत्पन्न करती है। ये परमेश्वर की महान योजना है, महान योजना मेरे लिए रखा है। आज जो चीज़ें हो रही है, आज जो बातें हो रही हैं, कुछ बात मुझे समझ में नहीं आ रहे होंगे, फिर भी मैं चिंता नहीं करूँगा, फिर भी मैं घबराऊँगा नहीं, क्योंकि मेरे ज़िंदगी के अभी भी बाग है, प्रकट नहीं हुआ है, अभी भी कुछ टुकड़ा है, अभी भी जोड़ने को तैयारी में है। जब सारे टुकड़ा एक साथ जुड़ जाएंगे, हर चीज़ प्रकट हो जाएंगे, सारे चीज़ समझ में आ जाएगा। अभी उसका चित्र पूरा नहीं होने के कारण मुझे समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन वो चित्र जब परमेश्वर पूरी कर लेंगे, उनका मास्टरपीस पूरी कर लेंगे, सब बातों को मैं देखने लगूंगा। और उनके जो महान योजना वही है जो ऐसा जगह पर मुझे पहुंचा देगा, ऐसे स्थिति पर मुझे ले जाएगा, कभी मैं सोच भी नहीं सकता है। परमेश्वर का ना बदलने वाला वचन, ना बदलने वाला बुलावट, इसको ही मैं ध्यान देता रहूँगा। रोमियो को ग्यारह उनतीस कहता है, क्योंकि परमेश्वर अपने वरदानों से और बुलावट से कभी पीछे नहीं हटता। परमेश्वर ने मुझे बुलाया है, विश्वास योग्य है, उसने वरदानों को दिया है, वो कभी पीछे नहीं हटेगा। यही मेरा दर्शन का आधार है, यही मेरा बुलावट है। परमेश्वर बुलावट से कभी नहीं हटता है। उसने जो भी दर्शन मुझे दिया है, जो भी वायदा मुझे दिया है, उसके विपरीत में, उसके विरोध में जितने भी बातें मेरे जीवन में आती है, भले समस्या हो, बीमारी हो, कमी घटी हो, कोई भी चीज़ हो, वो तात्कालिक है, हमेशा के लिए नहीं है। जो चीज़ मैं देख रहा हूँ उसको देखकर मैं घबराऊंगा नहीं। वचन पर विश्वास करते हुए उसके आधार पर मैं चलूँगा। मैं हारा हुआ व्यक्ति नहीं है, जय पाने वाला हूँ, मैं जय पा चुका हूँ। दूसरा कुरिन्थी दो चौदह में पौलुस इस तरह से लिख रहा है, परमेश्वर का धन्यवाद हो जो मसीह में सदा हमको जय के उत्सव में लिए फिरता है, अपने ज्ञान का सुगंध हमारा द्वारा हर जगह फैलाता है।
परमेश्वर का धन्यवाद हो, वही मुझे जय के उत्सव में ले चलता है। मसीह के अंदर हमेशा हम जयवंत से बढ़कर है। परमेश्वर जो मकसद से मुझे बनाया है, जो मकसद से मुझे बुलाया है, उस मकसद को पूरा करने के लिए मेरे अंदर ताकत देगा, वरदान देगा, अनुग्रह देगा, अवसर देगा। उसके लिए मैं ज़रूर मेरे जीवन में पूरा पूरा समर्पण करता हूँ। परमेश्वर की बुलावट नहीं है, परमेश्वर की इच्छा नहीं है, ऐसे कोई भी बातों के लिए मेरे जीवन में मैं जगह नहीं दूंगा। मैं परमेश्वर की आशीष में चलता रहूँगा। सर्वशक्तिमान परमेश्वर का आशीष मेरे ऊपर है। इफिसियों को 1:3 में हमारा प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो कि उसने हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आशीष दी है। उसने आशीष दे दिया है, उस आशीष मेरे लिए है और मेरे अंदर मसीह का विचार है। ये कुरिन्थी दो सोलह में पढ़ रहे हैं, क्योंकि प्रभु का मन किसने जाना है कि उसे सिखाएं, परंतु हम में मसीह का मन है, हमारे अंदर मसीह का ज्ञान है। एक कुरिन्थी एक तीस में, परंतु उसी की ओर से तुम मसीह यीशु में जो परमेश्वर की ओर से हमारे लिए ज्ञान ठहरा, अर्थात धर्म और पवित्रता और छुटकारा। यीशु मसीह का मन हमारे अंदर है और मसीह यीशु के अंदर परमेश्वर ने हमें मसीह यीशु को हमारे लिए ज्ञान ठहराया है। वही मेरे लिए छुटकारा, वही मेरे लिए पवित्रता। उन्होंने मेरे अंदर दिया हुआ उस ज्ञान है, उसका मन है, उसके वजह से मैं सही निर्णय लूँगा। उसने सही ढंग से मुझे अगुवाई करेगा। भजन संहिता 32:8 इस तरह से कहता है, मैं तुझे बुद्धि दूंगा, जिस मार्ग में तुझे चलना होगा उसमें तेरे अगुवाई करूँगा। मैं तुझ पर कृपा दृष्टि रखूँगा, सम्मति दिया करूँगा। परमेश्वर मुझे अगुवाई करेंगे। यशायाह तीस इकतीस इक्कीस कहता है, और जब कभी तुम दाहिना व बाएं और मुड़ने लगे, तब तुम्हारा पीछे ये वचन तुम्हारा कानों में पड़ेगा, मार्ग यही है, इसी पर चलो। परमेश्वर मुझे अगुवाई करेंगे, सही दिशा में मुझे ले जाएंगे। मैं भटकने वाला भेड़ नहीं, मेरे लिए अच्छा चरवाहा है। वो मुझे हरी हरी चराइयों में सुखदाई जल के पास ले जाता है। परमेश्वर की धन्यवाद हो, प्रभु की स्तुति हो, परमेश्वर के नाम की Mahima हो।